अगर टाइगर और bleckpenther की लड़ाई होती है तो कौन किस पे भारी पड़ेगा? bleckpenther के पास कौन सी खुफिया ताकत है जो टाइगर को भी मात दे सकती है? और दोनों में से किसके पास सबसे ज्यादा हंटिंग स्किल है वो जानेंगे, और दोनों में से कौन होगा फाइट का विनर वो भी इस हंटिंग स्किल से पता करेंगे। तो चलिए जानते हैं कि जंगल के ये दो महादानव जब आपस में भिड़ेंगे तो रातों का शहंशाह bleckpenther जीतेगा या जिसकी एक दहाड़ से पूरा जंगल कांपता है वो टाइगर जीतेगा। सबसे पहले बात करते हैं टाइगर की, तो बिल्ली की प्रजातियों का ये जानवर शिकार करने में किसी योद्धा की तरह माहिर होता है। इनकी बेहिसाब स्फूर्ति और स्टेमिना जंगल के सभी शिकारियों से खास बनाता है। जब भी टाइगर शिकार करता है तो इसके तेज छुरी जैसे नुकीले दांत और मजबूत पंजों से बचना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन हो जाता है। अब बात करते हैं bleckpenther की, तो रात में शिकार पे घात लगाकर बैठने वाले इस शिकारी को कोई मात नहीं दे सकता। काले रंग की वजह से रात में झाड़ियों में छिपने में bleckpenther को आसानी होती है। मौका मिलते ही वह तेज रफ्तार से शिकार पर हमला करता है। जब तक जानवर को कुछ समझ आए तब तक तो वो bleckpenther का डिनर बन चुका होता है। जब दोनों शिकारियों की तुलना की जाए तो bleckpenther की लंबाई 1.8 मीटर और वजन करीबन 115 किलो तक होता है, जबकि बंगाल टाइगर की लंबाई करीबन 2.7 मीटर से 3 मीटर तक होती है और वजन अंदाजन 260 किलो तक हो सकता है। हालांकि साइबेरियन टाइगर को सबसे बड़ा माना जाता है, जिनकी लंबाई करीबन 3.3 मीटर और वजन करीबन 310 किलो होता है। तो वजन और लंबाई के मामले में टाइगर bleckpenther पर भारी पड़ेगा। अगर इन शिकारियों की स्पीड की बात की जाए तो टाइगर 65 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ता है, जबकि bleckpenther 80 kilometre प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ता है। इसीलिए स्पीड के मामले में bleckpenther आसानी से टाइगर को मात दे देगा। ये रफ्तार शिकार को आसानी से पकड़ने में या किसी मुसीबत में भागने में बड़ी मददगार साबित हो सकती है और हमले का पलटवार करने में स्पीड और स्फूर्ति ही काम आती है। स्पीड के मामले में bleckpenther बाजी मार जाता है। bleckpenther के हंटिंग स्किल्स की बात की जाए तो ये ज्यादातर रात में ही शिकार करते हैं। वह बिना किसी आहट के दबे पांव चलने में एक्सपर्ट होते हैं, जिसकी वजह से शिकार को खतरे का एहसास तक नहीं हो पाता। इनकी एक खास बात यह भी है कि वह बड़े ऊंचे ऊंचे पेड़ों पर भी आसानी से चढ़ जाते हैं और वहीं से शिकार का इंतजार करते हैं। शिकार के आते ही अपने मजबूत और बेहद तीखे पंजे से हमला कर देते हैं। फिर शिकार को bleckpenther का निवाला बनने से कोई नहीं रोक सकता। bleckpenther आमतौर पर जंगलों के बजाय झरनों के नजदीक, नदियों और बाढ़ वाले जंगलों के पास रहना पसंद करते हैं। वह बड़े अच्छे तैराक होने की वजह से पानी में भी बड़ी आसानी से शिकार कर सकते हैं। वहीं एक और टाइगर की हंटिंग स्किल्स की बात करें तो उसकी जकड़ में आया शिकार पानी तक नहीं मांगता। टाइगर जब किसी पर हमला करता है तो उसके 6.7 सेंटीमीटर लंबे नुकीले दांत शिकार की गर्दन फाड़ने के लिए काफी होते हैं।
आखिर में बात करें इन खूंखार शिकारियों के मुकाबले की, तो कौन जीतेगा इसका अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि जंग दिन में होगी या रात में। अगर मुकाबला दिन में होता है तो बात साफ है, अपने ज्यादा वजन, बड़े पंजे और नुकीले दांत की वजह से टाइगर को ब्लैक पेंथर के परखच्चे उड़ाने में जरा भी देर नहीं लगेगी। हालांकि ब्लैक पेंथर की बाइट फोर्स और चपलता टाइगर की तुलना में ज्यादा होती है, लेकिन टाइगर इतने जिद्दी जानवर होते हैं कि शिकार को पछाड़ के ही मानते हैं। ऐसे में ब्लैक पेंथर के लिए खतरे की घंटी बजना जायज है। वही अगर दोनों का मुकाबला रात को हो तो ब्लैक पेंथर का पलड़ा भारी हो सकता है, क्योंकि रात में वह शिकार करने में माहिर होता है। ऊपर से काले रंग की वजह से रात के अंधेरे में उसे देखना टाइगर के लिए चुनौती खड़ी कर सकता है। हालांकि टाइगर रात में देख सकता है, किंतु ब्लैक पेंथर की स्पीड के आगे रात में टाइगर थोड़ा कमजोर साबित होता है। ब्लैक पेंथर अपनी बेहतरीन बाइट फोर्स से टाइगर पर हमला करके रात की लड़ाई में उसे शिकस्त देने की पुरजोर कोशिश करता है।